तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर अपने YouTube channel Dream India Study Point में। आज के वीडियो लेक्चर है हमारा अठारहवां और आज हम बात करेंगे Varley Loop test के बारे में। देखिए, आपका ये सेकंड लेसन का लास्ट वीडियो है, इसी के साथ आपका सेकंड लेसन जो कि है ख़त्म हो जाएगा Varley Loop test के साथ। ये देखिए, Varley Loop test क्या होता है। Varley Loop test में भी हम अंडरग्राउंड केबल में होने वाले फॉल्ट और शॉर्ट शॉर्ट सर्किट का पता लगाते हैं। इसके पहले हमने Varley Loop test पढ़ चुके हैं, उसमें भी हम क्या करते थे, अंडरग्राउंड केबल में होने वाले शॉर्ट सर्किट और फॉल्ट का पता लगाते थे। ठीक, Varley Loop test से भी अंडरग्राउंड केबल से अंडरग्राउंड केबल के अर्थ फॉल्ट तथा शॉर्ट सर्किट का पता लगाते हैं, लगाया जाता है। यह टेस्ट भी व्हीट स्टोन सेतु या व्हीट स्टोन ब्रिज के सिद्धांत पर आधारित है। इसकी खोज बार्ले नामक शिल्प वैज्ञानिक ने की थी, इसलिए इसका नाम क्या रखा हमने, Varley Loop test पढ़ा। इसमें हम पढ़ेंगे अर्थ लूप लोकलाइजेशन। इसको हम, इसमें हमने हमको केवल अर्थ लूप लोकलाइजेशन ही पढ़ना है। देखिए, आपको Varley Loop test तब तक समझ में नहीं आएगा जब तक आप इसको नोट नहीं करेंगे। बार्ले और मार्ले लूप टेस्ट आपको तभी समझ में आएगा जब इसको आप नोट अच्छे से करेंगे। ठीक है, इस परीक्षण में अनुपातीय भुजा P और Q एक स्थिर प्रतिरोध होता है। परीक्षण में संतुलन की स्थिति के लिए एक परिवर्तनीय प्रतिरोध S को संयोजित किया जाता है। देखिए, इसमें आपका P और Q एक क्या होता है, स्थिर प्रतिरोध होता है। ठीक है, और परीक्षण में संतुलन बनाए रखने के लिए इसमें हम एक और प्रतिरोध लगाते हैं जिसका नाम है S, जो फॉल्ट केबल के टेस्ट एंड से जुड़ा हुआ होता है। ठीक है, माना R बराबर हेल्थी केबल के टेस्ट एंड से फॉल्ट केबल फॉल्ट पॉइंट तक का ओम में प्रतिरोध। X बराबर आपका क्या होता है, फॉल्ट केबल के टेस्ट एंड से फॉल्ट पॉइंट तक का ओम में प्रतिरोध। S बराबर आपका होता है ब्रिज में ब्रिज में संतुलन के लिए ओम में वेरिएबल रेजिस्टेंस। B आपका होता है बैटरी अथवा डीसी सोर्स, ठीक है, जिसके आप इसको धारा प्रदान करेंगे। इसके बाद इसमें लिखेंगे तथा केबी व केजी क्रमशः बैटरी एवं गैल्वेनोमीटर सर्किट में संयोजित कुंजी है या की है। ठीक है, जहां केबी टू वे की तथा केजी सिंगल वे की है। पी क्यू एक स्थिर रेजिस्टेंस है, एस एक वेरिएबल रेजिस्टेंस है संतुलन के लिए। ठीक है, यह फॉल्ट केबल के टेस्टिंग केबल से जुड़ा हुआ होता है। देखिए, आपको यहाँ पर सब कुछ अच्छे से समझ में आने वाला है। देखिए, आपका पी और क्यू एक वेरिएबल रेजिस्टेंस है, यहाँ पर हमने एस एक और रेजिस्टेंस जोड़ा है किसके लिए, संतुलन बनाए रखने के लिए। ठीक है, ये है आपकी फॉल्टी केबल, ये है आपकी हेल्दी केबल, ये आपके टेस्ट टेस्ट जहाँ पर आप टेस्ट करेंगे वो वाले सिरे हैं ये, और ये है आपके फॉर एंड अंतिम सिरा। ठीक, अंतिम सिरे को हम एक मेटेलिक लो रेजिस्टेंस से जोड़ देते हैं।
ठीक, आपकी एक लो रेजिस्टेंस की मेटेलिक लिंक लिंक है ये, जिसकी सहायता से हम अंतिम सिरे दोनों को जोड़ देते हैं आपस में। ठीक है, तो ये है आपका इसका पूरा चित्र। आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें। तो ये है आपका इसका पूरा चित्र, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें एक बार, फिर इसके बारे में और आगे पढ़ देंगे। देखिए इस ब्रिज में आपकी दो कंडीशन बनती हैं। फर्स्ट कंडीशन आपकी कहती है जब टू वे की केबी का स्टड फर्स्ट से कनेक्ट करते हैं तो मान माना कि संतुलन स्थिति के लिए परिवर्तनीय प्रतिरोध एस का पाठ्यांक एस वन है, तो व्हीटस्टोन ब्रिज के सिद्धांत से, ठीक, हम इसमें मानते हैं माना कि संतुलन स्थिति के लिए परिवर्तनीय प्रतिरोध एस का पाठ्यांक एस वन है तो व्हीटस्टोन ब्रिज के सिद्धांत से देखिए P Q P upon Q plus one बराबर R upon X plus S one plus one. ठीक, इसके बाद हम इसको एलसीएम ले लेंगे, P plus Q upon Q बराबर R plus X plus S one upon X plus S one. इसके बाद हम S X plus S one को इस साइड ले आएंगे और इसको पूरा इस साइड लाएंगे, एक्स प्लस एस वन बराबर क्यू ब्रैकेट में R plus X one plus S one. ठीक है, इसके बाद अपॉन में हम लिखेंगे, देखिए आपका एक्स वन नहीं है, केवल एक्स अकेला है। ठीक है, इसके बाद अपॉन में हम इस लिखेंगे पी प्लस क्यू, इसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे एक्स बराबर, इसको एस वन को इस साइड लाएंगे तो Q R plus X minus P S one upon P plus Q, इसको हम समीकरण नंबर एक मानेंगे। ठीक है, इसके बाद आपकी सेकंड कंडीशन आती है जब टू वे की को स्टड टू से कनेक्ट करते हैं तो माना कि संतुलन स्थिति के लिए परिवर्तनीय प्रतिरोध एस का पाठ्यांक एस टू है, तब व्हीटस्टोन ब्रिज के सिद्धांत से देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे पी अपॉन क्यू बराबर R plus X upon S two, समीकरण नंबर हमने इसको दो माना। अब हम यहाँ पर लिखेंगे क्यू, ठीक है, अब हम इसका आमने सामने गुणा करा देंगे, ठीक, क्रॉस मल्टीपल क्यू ब्रैकेट में आर प्लस एक्स बराबर पी एस टू। इसके बाद इसके बाद देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे समीकरण एक में क्यू आर प्लस एक्स का मान रखने पर, समीकरण एक में R Q R plus X का मान रखने पर, तो देखिए एक्स बराबर आपके क्या था, P S two minus S one upon P plus Q. माना प्रत्येक केबल की लंबाई एल तथा पूरे केबल का प्रतिरोध आर है, तो केबल के प्रति मीटर लंबाई का प्रतिरोध क्या होगा, केबल के प्रति मीटर लंबाई का सूत्र होगा आपका ये, केबल का कुल प्रतिरोध बटे केबल की कुल लंबाई, तो आर अपॉन एल ओम प्रति मीटर। इसके बाद आएगा आपका अब केबल को टेस्ट एंड से फॉल्ट एंड तक की दूरी, केबल की जो आपकी टेस्ट एंड है उससे टेस्ट एंड से फॉल्ट एंड तक की दूरी, देखिए टेस्ट एंड से फॉल्ट एंड तक की का प्रतिरोध केबल के प्रति मीटर लंबाई का प्रतिरोध अपॉन, ठीक है, डी बराबर X upon R upon L बराबर एक्स एल अपॉन आर, ठीक है। यहाँ पर हम इन सभी के मान रख देंगे एक्स का, ठीक है। इसके बाद हम लिखेंगे डी बराबर P S two minus S one bracket L L इसके बाद अपॉन में R P plus Q metre. देखिए हमने एक्स का मान यहाँ पर से रखा, एक्स का मान आपका ये था, ठीक, हमने उठाकर एक्स का मान यहाँ पर रख दिया और जब आपका एल ऊपर जाएगा तो एल अपॉन आर रहेगा ये आपको, ये पूरा आपका क्या आ गया एक्स का मान, इसको लिख देंगे हम मीटर में। तो इसी के साथ आपका ख़त्म होता है क्या, इसी के साथ आपका ख़त्म होता है Varley Loop test. तो ये था आपका Varley Loop test, बड़ी ही आसान तरीके से समझाए समझाने की कोशिश की है, आशा है कि आपको समझ में भी आया होगा, ठीक। और आप इसको एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको अच्छे से जो कि है ये समझ में आ जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो लेक्चर में। नमस्ते। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर से करें।